Hello guys, welcome to Mystic Hindi Tarot. कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग ठीक हो, अपना ख्याल रख रहे हो और पॉजिटिव सोच रहे हो। सो, आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं, जैसे कि आप जानते हो, कल है फोर्टीन फरवरी और VALENTINE'S DAY है, स्पेशल डे है। तो हम देखने वाले हैं कि कल का दिन आपके पर्सन की फीलिंग्स आपको लेकर क्या होने वाली है, उनके डीपेस्ट इमोशंस देखेंगे, उनके दिल में दिमाग में क्या चलने वाला है, वो क्या एक्शन ले सकते हैं, वो हम इस रीडिंग में देखने की कोशिश करेंगे। लेकिन ध्यान रखिएगा, जनरल टाइमलेस कलेक्टिव रीडिंग है, टाइमलेस नहीं है, कलेक्टिव और जनरल रीडिंग है। So let's see specially VALENTINE'S DAY कैसा जाएगा, वो क्या फील करेंगे, क्या उनके actions हो सकते हैं, क्या आप दोनों के बीच में कल सब कुछ ठीक हो जाएगा, जो लोग नो कॉन्टैक्ट में क्या आपके पर्सन आपसे बात करेंगे, क्या नहीं करेंगे, जो भी है एवरीथिंग will see. लेकिन ये सिर्फ candle wax reading है, ये ध्यान रखिएगा। तो मैं दूसरी कैंडल लेती हूँ, ये कैंडल इतनी खास नहीं है। <clears throat> ओके, तो ओके, तो कैंडल को लाइट कर लेते हैं। आपको फोकस हमेशा की तरह अपने पर्सन पे रखना है। चलिए, तो मैंने कैंडल को यहाँ पे लाइट कर लिया है। आपको फोकस करना है अपने पार्टनर पे, उनके बारे में सोचना है, उनको विजुलाइज करना है। एंड लेट्स सी कल का दिन कैसा जाएगा, क्या सोचेंगे, क्या एक्शन लेंगे, क्या हो सकता है आप दोनों के बीच में। ओके, सबसे पहले तो जो मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, देखिए कल इस पर्सन को थोड़ा रेस्टलेस फील हो सकता है। बहुत सारे सवाल दिमाग में घूमेंगे, बहुत सी चीज़ें इनके दिमाग में आएगी, बहुत एक होता है ना, एक तरह का दिमाग में तूफान रहेगा कि मैं क्या करूँ, मैं ये करूँ या मैं वो करूँ, मुझे क्या करना चाहिए, मेरा एक्शन क्या होना चाहिए। तो कुछ कन्फ्यूजन या कुछ ओवर थिंकिंग चलने वाली है इस पर्सन की, ठीक है। बट ओवर थिंकिंग करने के बाद ऐसा नहीं होगा कि वो कोई गलत डिसीजन ले लेंगे। मुझे वो सही डिसीजन लेते हुए दिख रहे हैं। सबसे पहली चीज़ जो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है, अपनी फीलिंग्स, अपनी TRUE FEELINGS को आपके सामने एक्सप्रेस करेंगे कि वो आपके लिए क्या फील करते हैं, उनके डीपेस्ट आपके लिए इमोशंस क्या है, आपसे कितना प्यार करते हैं, आपसे क्या उम्मीद है, क्या देना चाहते हैं इस रिश्ते में, कब कहाँ तक ले जाना चाहते हैं। सारे दिल की बात खोल कर रख देंगे आपके सामने। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा मुझे यहाँ पे ओवर थिंकिंग होते हुए दिख रही है। ओके, लेकिन अंत में जाके ये अपने दिल की बात मानेंगे, इनका दिल आपको, उन्हें आपकी तरफ खींचेगा, उनका दिल उन्हें आपकी तरफ पुश करेगा और वो उसी का साथ देंगे, ठीक है। तो they are going to listen to their heart, okay. पहले क्या होता था, ये पर्सन प्रैक्टिकली सोचते थे, ये पर्सन सिर्फ अपने बारे में सोचते थे, इमोशंस को अपने कहीं ना कहीं, अ, कट ऑफ करके सिर्फ प्रैक्टिकली, अ, डिसीजंस लेना और आपको हर्ट कर देना। लेकिन अब क्या होने वाला है कल कि ये पर्सन अपने दिल की बात सुनेंगे और उनका दिल उन्हें आपकी तरफ ही इशारा करेगा और वो आपकी तरफ बढ़ेंगे, ओके। <clears throat> मुझे मेजरली यहाँ पे क्या दिख रहा है कि आपके पर्सन, अगर कोई ऐसी बात थी जो आप चाहते थे कि ये करे, या कोई प्रॉमिसेस थे जो आप चाहते थे कि वो पूरा करे, कुछ भी जो एक्सपेक्टेशन थी ना आपकी इस पर्सन की तरफ से, ये पर्सन लिटरली कल आपको ऐसा भी बोल सकते हैं कि मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता, मुझे तुम्हें अपनी ज़िंदगी में रखना है, लॉन्ग टर्म रखना है, मरते दम तक रखना है, और उसके लिए मुझे तुम्हारी कोई भी बात सुननी पड़े या माननी पड़े तो भी चलेगा। So they are going to be like कि तुम्हारी हर चीज़ मानने को मैं तैयार हूँ, ठीक है। मतलब आंखें बंद करके ये पर्सन आप पे ट्रस्ट कर, करना चाहेंगे और ये बात वो आपसे एक्सप्रेस भी करेंगे कि यार तुम जो बोलोगे वो होगा, लेकिन मुझे अपने से दूर मत करो, मुझे अपने ज़िंदगी में रहने दो, मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, मुझे तुमसे प्यार है। ये मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा होते हुए दिख रहा है, ओके। ये पर्सन आपसे ये भी बोल सकते हैं कि जब से आप इनके लाइफ में आए हो, इनकी लाइफ कितनी बदल गई है, ये कितनी पॉजिटिव हो गए हैं, कितना अपने इमोशंस को समझने लगे हैं। पहले ये पर्सन बहुत ज़्यादा ऐसे पर्सन थे जो you know एक फ्रीडम फ्रीक पर्सन, अपनी धुन में जीना, <clears throat> उन्हें जो लगता है वो करना, किसी के बारे में कभी भी उन्होंने सोचा नहीं, किसी की केयर नहीं करी, किसी का किसी से इतना प्यार नहीं किया। लेकिन आपने जब आप इनके लाइफ में आए ना, यू चेंज दिस पर्सन. और यही चीज़ ये आपको कल बोल भी सकते हैं कि यार तुमने तो मुझे बदल के रख दिया, मैं ऐसा नहीं था, मैं सिर्फ अपने बारे में सोचता था, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन जब से तुम मेरे ज़िंदगी में आए हो, मुझ-, मैं टोटली चेंज हो गया। मेरे पर्सपेक्टिव, जो मेरा नज़रिया है रिश्तों के बारे में, जो एक नज़रिया है मेरा, वो बदल गया। पहले मुझे लगता था कि रिलेशनशिप एक you know बॉन्डेज होता है, जेल की तरह होता है, बांध के रखते हैं, लेकिन जब तुम मुझे मिले तब मुझे समझा कि <clears throat> रिश्ता उसके टोटली अपोजिट है, रिश्ता बहुत ब्यूटीफुल है। तो आपने बेशक इस पर्सन को बदल दिया है और वही चीज़ वो आपके सामने एक्सप्रेस करने वाले हैं, ओके।
मुझे ऐसा भी लगता है इस पर्सन ने आपको फॉर ग्रांटेड लिया है पास्ट में, कभी भी आपकी वैल्यू नहीं समझी, <clears throat> हमेशा आपको सेकेंडरी ऑप्शन की तरह रखा है, फैमिली को पहले या दोस्तों को पहले, थर्ड पार्टी सिचुएशंस। तो आपको कभी भी वो जगह नहीं दी इस पर्सन ने जो आपको सच में मिलनी चाहिए थी, जो आप डिज़र्व करते हो। तो हो सकता है ये पर्सन कल आपको वो जगह दे दे अपने लाइफ में, ओके। आपने आ, कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि इस पर्सन ने आपको, हो सकता है कुछ लोगों के लिए, मैं सबके लिए नहीं बोल रही हूँ, कुछ लोगों के लिए इन्होंने आपको चीट भी करा होगा पास्ट में। मे बी इनको लगा कि आप, आप जैसे तो कोई और आ जाएगा, कोई और मिल जाएगा, तो इन्होंने ट्राई किया, you know, may be आपकी तरह किसी और को अपने लाइफ में लाना चाहा, लेकिन क्या हुआ बदले में कि आपके जैसा इस पर्सन को कोई नहीं मिल पाया। कंपैरिजन ही नहीं है आपके और किसी और के बीच में, ठीक है। ये चीज़ ये रियलाइज़ करेंगे। मुझे थोड़ा सा एक चीज़ लेकिन यहाँ पे दिख रही है कि अगर आप इनसे पास्ट के बारे में कोई बात पूछोगे, तुमने तब मुझे क्यों छोड़ा, तुमने तब मेरी बात क्यों नहीं मानी, तुमने ये क्यों किया, वो क्यों किया, हो सकता है वो उन सवालों के जवाब ना दे, क्योंकि वो चाहते हैं कि आपके साथ एक नई शुरुआत करना। वो नहीं चाहते कि पुराने किसी बात को लेकर आप दोनों में लड़ाई हो, पुरानी बातों को लेकर आप दोनों में भिड़न हो फिर से। वो नहीं चाहते हैं। They want a new beginning, a fresh start with you. वो नहीं चाहते कि आप दोनों के बीच में किसी बात को लेकर भी, अभी पुरानी बातों को लेकर कुछ भी बातचीत हो। हो सकता है वो आपसे कन्फ्रंटेशन को अवॉइड करे, ठीक है, वो बोल दे कि मुझे पास्ट की बातों के बारे में कुछ भी नहीं बोलना है, जस्ट लीव इट, ठीक है। मुझे ऐसा भी लगता है कि फाइनली ना इस पर्सन को आपके प्यार की वैल्यू, आपकी वैल्यू समझ चुकी है। हो सकता है कि इस पर्सन को डाउट हो, इस इनके दिमाग में ये चीज़ आ सकती है कि यार ये बंदी या ये बंदा इतना अच्छा है, इसने हमेशा मुझे प्यार किया, हमेशा मुझे सपोर्ट किया, हमेशा मेरे साथ खड़ा रहा, मेरे लिए वेट किया, जितना कोई नहीं कर सकता इतना इस इंसान ने मेरे लिए किया है, तो क्या मैं इसको डिज़र्व करता हूँ, क्या मैं इसके लायक हूँ? ये सवाल ये अपने आप से पूछेंगे कल, या आपसे भी पूछ सकते कि क्या मैं तुम्हारे लायक हूँ, क्या मैं तुम्हारे काबिल हूँ, तुम इतने अच्छे हो, तुमने हमेशा मुझे समझा, हमेशा मुझे वक्त दिया, पेशेंस रखा मेरे साथ, बट मैंने हमेशा तुम्हें डिसअपॉइंट किया, मैंने हमेशा तुम्हें दर्द दिया, पेन दिया। तो हो सकता है ये पर्सन आपसे <clears throat> लिटरली ये बात पूछे कि am I worth worthy of you, ठीक है। लेकिन देखिए एक चीज़ तो इस पर्सन को रियलाइज़ हो गई है कि आप दोनों का प्यार सच्चा है, आप दोनों एक सोलमेट कनेक्शन में हो, एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है आप दोनों का, दिल से दिल का रिश्ता है। ये चीज़ तो उनको रियलाइज़ हो गई है, ऐसा समझ लीजिए आप, मान लीजिए इस चीज़ को कि हम दोनों का रिश्ता ट्रू है, दिल से है, ओके।
मुझे ऐसा भी लगता है कि अगर ये पर्सन ने आपके साथ लॉयल्टी नहीं रखी, डिसलॉयल रहे, आपको चीट किया, झूठ बोला, प्रॉमिसेस तोड़े, आपको डिसअपॉइंट किया, ऑन ऑफ सिचुएशन दिया आपके साथ, या कुछ भी ऐसा किया ना जिससे कि आपका भरोसा टूट गया था, तो वो भरोसा मुझे ये पर्सन आपको दिलाते हुए दिख रहे हैं कि मैं लॉयल हूँ और मैं लॉयल रहूँगा, ठीक है। <clears throat> हो सकता है आपसे माफ़ी मांगे। कुछ लोगों के लिए मुझे लगता है अपनी की हुई गलती का गलती की माफ़ी आपसे मांग सकते हैं। लिटरली दिल से जेन्युइन अपॉलोजी मुझे आते हुए दिख रही है, ठीक है। एक नई शुरुआत, एक नया मौका मांगेंगे आपसे कि चलो यार भूली बिसरी बातों को छोड़ो और एक नई शुरुआत करते हैं। एक न्यू रोमांटिक साइकिल आप में बिगिन हो सकती है, ठीक है। बहुत जल्द फुल मून भी आ रहा है, हो सकता है उसका भी असर हो, क्योंकि फुल मून के आगे और पीछे कुछ दिन तक उसका असर बहुत स्ट्रांग रहता है, ठीक है, इमोशंस पे, रिश्ते पे। तो हो सकता है ये पर्सन के इमोशंस पे भी उसका असर शुरू हो गया है कि ये पर्सन कहीं ना कहीं आपके साथ एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। पहले में भी ये पर्सन इतना ज़्यादा कन्फ्यूजन में थे, डिसीजन ही नहीं ले पाते थे कि उन्हें क्या चाहिए, आपके साथ किस तरह का रिश्ता चाहिए, कैसे रिश्ता रखना है। बट अब इस पर्सन का डाउट्स जो भी है ना आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर ख़त्म हो चुके हैं, ठीक है। हो सकता है आप किसी ऐसे पर्सन से डील कर रहे हो जिन्हें बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है, बहुत जल्दी चिढ़ जाते हैं, अपनी गलती नहीं मानते हैं, बहुत आ, बहुत जल्दी नाराज़ भी हो जाते हैं, ठीक है, डिप्रेस हो जाते हैं, सैड हो जाते हैं। तो बहुत ही सेंसिटिव, ओवरली सेंसिटिव पर्सन से या ओवरली गुस्सा करने वाले इंसान से आप डील कर रहे हो। मुझे ऐसा भी लगता है कि एक ऐसे इंसान को आप रोते हुए दिखोगे कल जिसने कभी भी, जिसने हमेशा लोगों को रुलाया है, आपको रुलाया है। एक ऐसे इंसान को आप लिटरली रोते हुए देखोगे। हो सकता है ये पर्सन लिटरली इमोशनल हो के टूट कर आपके सामने रो दे और अपनी गलतियों के लिए माफ़ी मांगे, ठीक है। मुझे सॉरी बोलते हुए दिख रहे हैं काफ़ी लोगों के लिए। <clears throat> मेजॉरिटी लोगों के लिए मुझे यही एक्शन आते हुए दिख रहा है कि अपने गुस्से पे काबू करके इस रिश्ते की एक नई शुरुआत करते हुए मुझे रोते हुए आपके सामने एक्सप्रेस करते हुए दिख रहे हैं अपने फीलिंग्स को, ठीक है। बड़ा ही रोमांटिक पल होगा, बड़ा ही दिल छूने वाला पल होगा। अगर ऐसा था कि ये किसी और को चूज़ कर रहे थे, फैमिली को, या फैमिली ने लाई हुई थर्ड पार्टी को, या किसी और से शादी कर रहे थे, या थर्ड पार्टी के साथ को चूज़ कर लिया था, आपको साइड लाइन कर दिया था, आपको चूज़ नहीं किया अगर इस पर्सन ने, तो मुझे लिटरली ये पर्सन उस थर्ड पार्टी को, जो भी है थर्ड पार्टी, अपने लाइफ से निकाल दिया है इस पर्सन ने, ठीक है, और क्लियर हो गया है इस पर्सन के मन में कि उन्हें आप चाहिए हो। मुझे यहाँ पे काफ़ी लोगों को एक सॉलिड ऑफर आते हुए दिख रही है अपने पर्सन की तरफ से। ये पर्सन आपको प्रॉमिस करेंगे, ये पर्सन आपको अश्योरेंस देंगे, ये पर्सन आपके सामने गिड़गिड़ाएंगे, कॉम्प्रोमाइज़ करने की भीख मांगेंगे, ठीक है, क्योंकि दे वांट यू। उन्होंने चूज़, उन्होंने, उनके दिलों, दिल ने आपको चूज़ कर लिया है। देखिए, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आपको भी यही करना चाहिए, वो डिसीजन सोलली आपका है कि आपको क्या करना है। मैं बस आपको ये बता रही हूँ कि ये पर्सन ये ये चीज़ें कर सकते हैं, ठीक है, बाकी डिसीजन आपका होगा, मैं किसी को फोर्स तो नहीं कर रही हूँ यहाँ पे। फिजिकल अट्रैक्शन बढ़ जाएगा इस पर्सन का आपको लेकर। पहले से ही मुझे लगता है कि शुरुआत से ही, from the start of this relationship, day one से ही बहुत पैशनेट रहे हैं, इनके मन में आपको लेकर बेहद ज़्यादा अट्रैक्शन रहा है और मुझे कल भी वही दिख रहा है, बहुत फिजिकल अट्रैक्शन रहेगा। ये पर्सन बार बार खिंचेंगे आपकी तरफ। हो सकता है आप कल बहुत ब्यूटीफुल लगो, हो सकता है आपकी मीटिंग हो जाए इस पर्सन के साथ और उस मीटिंग के दौरान इस पर्सन को आपको देखकर एक, यू नो, बोलते हैं ना कि first love at first sight, तो कुछ ऐसा हो सकता है बहुत सारे लोगों के लिए। सॉलिड ऑफर भी आ सकती है बहुत सारे लोगों को यहाँ पे, कोई सॉलिड कमिटमेंट, सॉलिड ऑफर अपने पार्टनर से मिल सकती है। ये पर्सन आपके, आपके बहुत सपने देखते हैं, मतलब जब ये कुछ नॉर्मल भी अपने लाइफ में कर भी रहे होते हैं ना, इन्हें आपकी याद आ जाती है या आपके सपनों में खो जाते हैं। तो इनकी ये आदत ही हो गई है कि आपके सपनों में खोए रहना, आपको याद करते रहना, आपको ड्रीम करते रहना। मुझे ऐसा भी लगता है कि पास्ट में बहुत ट्रस्ट इश्यूज रहे हैं, आप पे इस पर्सन ने या तो कभी भरोसा नहीं किया या आप दोनों को एक दूसरे पे भरोसा नहीं रहा, तो किसी को ना किसी को तो किसी को यहाँ पे ट्रस्ट इश्यूज है, ठीक है, वो मुझे ख़त्म होते हुए दिख रहे हैं। मैं बोल रही हूँ ना, एक काया पालट होने वाली है आप दोनों की रिलेशनशिप की, ठीक है, मतलब सब कुछ बदल जाएगा, सब कुछ इतना ब्यूटीफुल हो जाएगा कि आप उस चीज़ को पे यकीन ही नहीं कर पाओगे, ठीक है। मुझे काफ़ी लोगों के बीच में आ, आप इस पर्सन के एक नए रूप को देखोगे, जैसे ऐसे इंसान को देखोगे अपने सामने जिसके दिल में बहुत ज़्यादा आपके लिए प्यार है, बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट है, अपने किए पे पछतावा, ठीक है, हर चीज़, मतलब एक अलग ही मुझे इनके आंखों में आपको लेकर फीलिंग्स एंड इमोशंस दिखाई दे रहे हैं, जहाँ पे this person will be head and heels over your love, ठीक है, कहीं ना कहीं ये पर्सन बहते चले जाएंगे एंड अपने आप को रोक नहीं पाएंगे ये पर्सन, ठीक है।
ये चीज़ तो कॉमन है, ये बताने की बात तो नहीं है। VALENTINE'S DAY तो गिफ्ट एक्सचेंज तो होंगे बहुत लोगों के बीच में, तो वो चीज़ तो मैं नहीं यहाँ पे बताने वाली हूँ, कुछ अलग नहीं है उसमें। <clears throat> मुझे लगता है कुछ लोगों के लिए ये आपके लव लाइफ से रिलेटेड नहीं है, लेकिन मे बी इनको प्रमोशन मिली है हाल फिलहाल में, या मे बी वो गुड न्यूज़ वो आपको देना चाहते हैं, कुछ तो प्रमोशन इनके लाइफ में इन्हें मिली है। I don't know what this is about, but इन्होंने कुछ तो सक्सेस हासिल की है अपने लाइफ में, जिसके बारे में भी आपसे शेयर करेंगे, ठीक है। सब लोगों के लिए नहीं है, स्पेसिफिक कुछ लोगों के लिए है ये। काफ़ी लोग यहाँ पे किसी, अ, फायर साइन से डील कर रहे हो, एरीज, लियो और सैगिटेरियस, ठीक है, लाइक मेनी ऑफ यू। मुझे यहाँ पे कैप्रिकॉन भी दिख रहा है, कैंसर भी दिख रहा है, पाइसीज भी दिखाई दे रहा है, लीब्रा भी दिख रहा है मुझे यहाँ पे, जेमिनाई, लीब्रा, एक्वेरियस भी है काफ़ी लोग यहाँ पे, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसीज भी है। यस, एक चेंज ऑफ एक यू नो जैसे होता है ना कि एक, अ, सब सिचुएशन इतनी मैजिकली बदलेगी कि आपको अपने आँखों पे हो रहा है जो सामने उस पर ट्रस्ट ही नहीं हो पाएगा कि यार इतना ब्यूटीफुल सब कुछ हो सकता है। You will be just stunned कि यार बस इसी का तो इंतज़ार था, ठीक है, जिस चीज़ का इंतज़ार था वही आपको मिलने वाला है। So that was it guys. अगर रीडिंग आपको पसंद आई है तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा। आज मैं लाइक एम रखती हूँ 5000, प्लीज़ कर दीजिएगा। आई नो आप डेफिनेटली करोगे ताकि आप इन रीडिंग के ब्यूटीफुल एनर्जीज़ को क्लेम कर पाओ। And, uh, happy Valentine, VALENTINE'S DAY in advance to everyone, and, uh, I love you each one of you. And Instagram पे फॉलो करिए मुझे, मैं वहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें डालती रहती हूँ जो आपको काफ़ी पसंद आएंगी। So see you in next video guys. अपना ख्याल रखिएगा, stay safe and love you lot. And हाँ, मेरे, अ, एनिवर्सरी थी, अ, 11 तारीख को, तो बहुत लोगों ने मुझे बड़ी प्यारी प्यारी विशेज़ करी है। Thanks a lot guys, it means a lot to me. आप ही मेरी फैमिली हो एंड आप लोग जब विश करते हो भर, भर जाता है मेरा मन प्यार से। सो या see you in next video, bye.